नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करूंगा Adani Group के बारे में। आप सभी को पता है कि Adani Group ने काफी तेजी से अपनी वेल्थ को गेन करा है एंड फोर्ब्स के हिसाब से माने तो अभी ये फोर्थ रिचेस्ट पर्सन बन चुके हैं वर्ल्ड में एंड इंडिया में भी फर्स्ट और सेकंड की लड़ाई में कंटिन्यू जारी है। इनकी वेल्थ अगर आप देखें तो लगभग लगभग 10 लाख करोड़ की है, यानी टोटल वेल्थ अगर आप इनके स्टॉक्स के हिसाब से देखा जाए, इनकी पूरी वेल्थ वो अराउंड अराउंड 10 लाख करोड़ की है। ठीक है, अब सवाल ये उठता है कि इतनी बड़ी वेल्थ और इन पे कर्ज भी कोई छोटा मोटा नहीं है, कहीं ना कहीं सबसे हैवी कर्ज रखने वाला ग्रुप है ये। मैं आपको अगर इनके डेट का नंबर बताऊं तो 2,20,000 करोड़ का कर्ज है इनके पास, ये लगभग लगभग टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ का कर्ज है। एंड स्टॉक मार्केट में हम लोग ना एक चीज जरूर देखते हैं, यार इस कंपनी पे डेट तो नहीं है, अगर डेट है तो कितना है, अगर ज्यादा है तो हम बाय नहीं करते। फिर Adani Group के स्टॉक में ये सारी चीजें आप क्यों नहीं देखते? सिर्फ एक रीजन, स्टॉक कंटिन्यू ऊपर जा रहा है, लेकिन इन केस ये डेट से रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम आई इन फ्यूचर तो स्टॉक का प्राइस कितना गिर सकता है, किस तरीके से कोई नई प्रॉब्लम डेवलप हो सकती है, क्यों हम हैवी डेट वाली कंपनियों को बाय नहीं करते हैं। आज इसी के बारे में आप सभी के साथ मैं आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं और मोस्ट इंपॉर्टेंटली लास्ट में कहीं ना कहीं डिस्कस करेंगे Adani Group के स्टॉक्स में क्या हमें खरीदारी करनी चाहिए या नहीं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाता हूं, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। एंड गाइस ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज इसको लाइक कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। अगर आप मार्केट में नए हो और एक डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Upstox एंड Paytm Money का, वहां से आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। जैसे ही आपका डीमेट अकाउंट ओपन होगा आप मेरे साथ डायरेक्टली जुड़ जाएंगे। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताऊं, जब भी हम किसी कंपनी को खरीदते हैं इन्वेस्टमेंट पर्पज से तो सबसे पहले एक इन्वेस्टर एक चीज जरूर देखता है, इसके फाइनेंशियल्स। फाइनेंशियल्स में मेन पॉइंट जो कहीं ना कहीं देखता है वो एक वैल्यूएशन और एक इस कंपनी पे कितना कर्ज है और रिजर्व्स कितने हैं, ये सारी चीजें वो एक बार देखता है। अब इन कंपनीज के बारे में बात करें, चाहे अदानी ट्रांसमिशन, अदानी ग्रीन्स, अदानी एंटरप्राइजेस या फिर अदानी पोर्ट्स, कोई भी आप Adani Group का अदानी विलमार स्टॉक देखेंगे तो वैल्यूएशन वाइज अपने पीयर कंपैरिजन में बहुत महंगा मिलेगा, बट फिर भी हम लोग इन स्टॉक्स को खरीदते हैं। क्या ये खरीदना सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक है, इसके बारे में जानता हूं। सबसे पहले जानते हैं Adani Group इस तरीके से जो एक्विजिशन कर रहा है, इनके पास पैसा कैसे आ रहा है। आपको पता होगा आज से 5-7 साल पहले लगभग Adani Group की केवल एक कंपनी लिस्ट थी, वो थी पेरेंट कंपनी अदानी एंटरप्राइजेस, जिसका मार्केट में काफी अच्छा नाम भी था।
अदानी एंटरप्राइजेस का प्राइस के बारे में बात करूं तो वो उस टाइम काफ़ी लोअर लेवल्स पे ट्रेड करती थी एंड स्टॉक में एक एक आधी एक ही कंपनी थी एंड उसके बाद धीरे धीरे इन्होंने अपना कारोबार बढ़ाया एंड उसके बाद इतनी तेज़ी से कारोबार बढ़ाया है कि जैसे आप लोग आ, मतलब दुकान पे जाके कि ये दे दो वो दे दो खरीदते हो बिना सोचे समझे, ऐसे ये कंपनियों को एक्वायर कर रहे हैं। अभी हाल ही में इन्होंने सीमेंट स्टॉक सीमेंट सेक्टर में अपना कदम रखा है एंड सीमेंट में एसीसी एंड अंबुजा सीमेंट में जो होलसिम का 51% के समथिंग का स्टेक है, वो स्टेक होलसिम से खरीदने की बात चल रही है लगभग 80,000 करोड़ में। इनफैक्ट बात चल नहीं रही है, कंप्लीट हो गया है। कल तो सेबी की तरफ से ओपन ऑफर की मंजूरी मिल गई है, इस तरीके की खबरें भी सामने आई हैं, ऑफिशियली नहीं आई है बट सोर्सेज के द्वारा। अब मैं अगर अदानी एंटरप्राइजेस के बारे में बात करूं तो पांच साल पहले इस स्टॉक का प्राइस लगभग साठ रुपए का हुआ करता था। अब इन्होंने जब, अब ऑब्वियस सी बात है, अगर आप एक बिजनेस से दूसरा बिजनेस स्टार्ट करना चाहोगे या फिर उसे कुछ फंडिंग करना चाहोगे तो आपको पैसे की जरूरत पड़ेगी। वो पैसा कहां से लाओगे आप? या तो आप अपने प्रॉफिट में से डालोगे या फिर आप बैंक से कर्ज ले सकते हो, लेकिन बैंक भी आपको लिमिटेड ही कर्ज या लोन देगी। फिर Adani Group को क्यों मिल रहा है, देखिए इसके बारे में आपको मैं समझाता हूं। सबसे पहले तो Adani Group धीरे धीरे करके अपनी कंपनीज के Share Market में लाए, क्यों और इससे क्या फायदा होगा, उन्हें पैसा मिलेगा, मतलब कि इशू करा उन्होंने, आईपीओ आया, उसमें पैसा जुटाया। सेकंड थिंग, जब मार्केट में शेयर आ गया उन शेयर्स को गिरवी रख के बैंक से भी पैसा ले सकते हैं। बट कितना, अभी मान लीजिए आप कंपनी का पैट जो है वो जितना है उसके हिसाब से आधा या थोड़ा बहुत ही पैट देगा। अभी मान लीजिए आप गिरवी रख रहे हो हजार करोड़ के शेयर्स, तो कंपनी आपको लगभग 500-700 करोड़ का कैश जनरेट दे देगी वापसी रिटर्न में, ठीक है, गिरवी रखने पे। ये एक तरीका हो सकता है। एंड लास्ट कहीं ना कहीं Adani Group जो है अपने प्रोडक्ट्स को मेनली गवर्नमेंट को देती है। अब बैंकों को क्या है, बैंकों को भरोसा है यार, ठीक है, कि इनके पास काफी ज्यादा एसेट्स हैं, लैंड है, काफी सारा मतलब एसेट क्लास काफी है, मशीनरीज हैं, अगर ये हमें इनके लोन नहीं देती हैं वापस तो हम इनकी जमीन और लैंड मशीन ये सब एक्वायर कर सकते हैं एंड उस पर सीज कर सकते हैं उसको एंड हम ले सकते हैं। तो इस तरीके से उन्हें लोन मिल जाता है। ये एक ट्रस्ट वाली बात है। लेकिन अब मैं आपको इनके फाइनेंशियल्स बताऊंगा, उसके बाद बात करेंगे क्या हमें लेना चाहिए। तो उस अदानी एंटरप्राइजेस के बारे में ही बात करूंगा जो कि इनकी पेरेंट कंपनी है, जो कि पूरे ग्रुप की एक मेन कंपनी कह सकते हैं आप। मार्केट कैप 3,56,000 करोड़ का अदानी एंटरप्राइजेस का। स्टॉक का पीई 368 रुपीस के पीई पे ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। यानी कि मैं इसका पहले आपको अदानी एंटरप्राइज का पीयर कंपैरिजन करने की कोशिश करूं कि और ग्रुप के जो इसी के जैसे कारोबार में है, पेरेंट कंपनीज हैं, उनके पीई लगभग किसी के 8 हैं, किसी के 22 हैं, किसी के 25 हैं, और एवरेज पे भी ले लूं मैं तो 20 या 30 के पीई पे स्टॉक होना चाहिए था, जिसके सामने ये स्टॉक लगभग 10 टाइम्स ज़्यादा ट्रेड कर रहा है, 10 टाइम्स एवरेज पीई पे। तो ये एक काफ़ी नेगेटिव संकेत है। हालांकि अभी मुझे पता है आप लोगों को ये लगेगा कि स्टॉक भाग रहा है, बेकार की बात है, लेकिन मैं केवल और केवल आपको जो चीजें हैं वो बता रहा हूं। मैं स्टॉक का प्राइस ना देखूं, फॉर एग्जांपल अगर आप स्टॉक का प्राइस ना देखो, आज तक ना देखा हो, आपने सुना भी ना हो, एंड आप केवल और केवल ये सारी चीजें देखो, उसके बाद आपका क्या डिसीजन आएगा उसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। 368 के पी पे यानी 368 टाइम्स पे अर्निंग्स पे ट्रेड कर रहा है ये, प्राइस टू अर्निंग पे। बुक वैल्यू पर शेयर इसकी 186 रुपीस की है, जिसके सामने थर्टी वन हंड्रेड थर्टी के लेवल्स पे ऑलमोस्ट ट्रेड कर रहा है। दैट मीन्स आप कह सकते हैं 17 टाइम्स की बुक वैल्यू पे ट्रेड कर रहा है। अब मैं बिना किसी देरी के इसके पैट पे और इसके कर्ज पे आता हूं। तो 2021 में कंपनी ने 923 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट करा था एंड 2022 में कंपनी का प्रॉफिट अभी 777 करोड़ का है। 2020 में कंपनी ने 1138 करोड़ का प्रॉफिट करा था, यानी प्रॉफिट डिक्लाइन हो रहा है एक तरीके से जो मेरे को दिख रहा है। 923 करोड़ का हम 2021 करोड़, आ, 21 का प्रॉफिट लेके चलते हैं जो कि 923 करोड़ था। अब मैं इसकी बैलेंस शीट में आके इसकी बोरोइंग्स में आया हूं एंड दोस्तों यहाँ पे आप ट्रस्ट में लास्ट ईयर 18,000 करोड़ की बोरोइंग्स थी एंड दिस ईयर 2022 में बढ़ के इकतालीस, forty one thousand six hundred crore की बोरोइंग्स हुई है, यानी ऑलमोस्ट डबल से भी ज्यादा कर्ज हो गया इस पेरेंट कंपनी पे। अब आगे देखिए, इस बोरोइंग्स को मैं ओपन करूं थोड़ा सा तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स जो है वो 21,000 करोड़ की है, ऑलमोस्ट 20,800 करोड़। शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स भी लगभग 20,200 करोड़ की है, तो शॉर्ट टर्म भी काफी हैवी है। 700 करोड़ प्रॉफिट करने वाली कंपनी 20,000 करोड़ का short term and long term की बात करें तो 21,000 करोड़ का कर्ज लेके बैठी है। कैसे पे करेगी? तो वही बात है, बैंक्स को इनके एसेट्स पे भरोसा है, ये नहीं पे कर पाएंगे तो हम वो उठा लेंगे। एंड इनका जो माल है, इनका जो प्रोडक्ट है वो कंटिन्यू सप्लाई होता रहेगा, क्योंकि ये मैक्सिमम प्रोडक्ट अपना गवर्नमेंट को ही देते हैं, तो वहां से कोई दिक्कत आएगी नहीं, ये बैंकों को भरोसा है, इसकी वजह से इन्हें लोन मिल जाता है। एक और चीज मैं आपको इंपॉर्टेंट बताना चाहूंगा, Adani Group खुद ऐसा भी कहता है कि अभी हम हो सकता है लॉस में भी आए, लॉस भी करें, लेकिन आने वाले समय में हम बहुत बड़ा पैसा बनाएंगे, क्योंकि अभी हम बिल्ड कर रहे हैं, अपने आप को बना रहे हैं पूरी तरीके से। तो इस तरीके से भी उनका मानना है। अब मैं आपको बताता हूं क्या आपको लेना चाहिए, तो इसका जवाब आप खुद ये देखें, इनकेस मार्केट में कुछ हैवी करेक्शन हो जाती है जहां पे स्टॉक का प्राइस गिरने लगता है, तो अगर एक प्राइस गिरा एक किसी भी एक स्टॉक का, तो पूरे सेक्टर, पूरा ग्रुप गिरेगा बुरी तरीके से। एंड इस बीच में फियर फैक्टर भी प्ले होगा, जो अभी फोमो है वो फियर में बदल जाएगा। एंड बैंक्स जो लोन जिन्होंने दे रखा है इनके चीजों पे, वो कहेंगे भाई आपका तो शेयर कमजोर रह गया है, शेयर का प्राइस कम हो गया है, मुझे हमारा पैसा चाहिए जल्द से जल्द। उसके बाद प्रॉब्लम्स डेवलप हो सकती हैं। और एक भी कंपनी का अगर स्टेटस बिगड़ा बाजार में तो सारी कंपनीज की बैंड बज जानी है स्टॉक मार्केट में।
इस हिसाब से ये नेगेटिव है। लेकिन वहीं अगर दूसरी तरफ Adani Group खुद कहता है कि हम अगले पांच साल में बहुत बड़ा पैसा बनाएंगे, बहुत बड़ा प्रॉफिट अर्न करने लगेंगे, एंड इस तरीके से देखें तो आने वाले अर्निंग्स काफी हैवी हो सकती हैं, एंड जो ये वैल्यूएशन मिल रहे हैं वो आगे चल के नॉर्मल हो सकते हैं, जहां पे आपका बड़ा पैसा बन सकता है। तो ओवरऑल डिपेंड आप पे करता है कि आपको क्या डिसाइड करना है, कौन से वे से देखना है। मैं पर्सनली अपना व्यू दूं तो मैं हमेशा इन स्टॉक्स में जब भी ट्रेड करवाता हूं तो मैं हमेशा कहता हूं इन्वेस्टमेंट पर्पज से नहीं बोल रहा हूं, मैं ट्रेडिंग पर्पज से बोल रहा हूं, एंड ट्रेडिंग के लिए एक स्टॉप लॉस मस्ट है, तो उसके हिसाब से ही मैं बाय देता हूं। इन्वेस्टमेंट पर्पज से मुझे काफी रिस्की लगते हैं ये स्टॉक्स। तो ये मेरी वीडियो, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day.